हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे नए इस चैनल में जिसका नाम है टेक इन्फो इन हिंदी। मेरा नाम है अनीश आलम।
तो चलिए दोस्तों, बात करेंगे आज हम moto g4 plus के बारे में, जो कि अभी-अभी मोटो कंपनी ने लॉन्च किया है मार्केट में। तो ये आपको अमेजन में मिल जाएगा, अमेजन डॉट इन में आप जाके इसे खरीद सकते हैं। ये यहाँ पे मिल रहा है और इसका जो प्राइस है वो thirteen thousand four hundred ninety nine rupees का आ रहा है ये फ़ोन। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में जानते हैं, स्पेसिफिकेशन जो है इसके बारे में जानते हैं। अभी मैं इसका रिव्यू नहीं बताऊंगा क्योंकि ये अभी बहुत सारे लोग अभी ख़रीदे नहीं हैं, तो आस्ते आस्ते लोग खरीद रहे हैं, अपना रिव्यू देंगे। तो अभी भी लॉन्च हुआ है तो इसका रिव्यू अभी नहीं बता सकूंगा। तो इसके बारे में जो स्पेसिफिकेशन है उसके बारे में मैं बता दे रहा हूँ, ये फ़ोन में क्या-क्या आ रहा है और कंपनी ने क्या दिया है बेस्ट जो है वो मैं बताऊँगा आपको। तो चलिए बात करते हैं इसके बारे में। इसका फ़ोटोज़ जो हैं वो देखते हैं। इसका आप देख सकते हैं फ़ोटोज़ यहाँ पे, और भी फ़ोटोज़ मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है फ्रंट कैमरा दी है कंपनी यहाँ पे, और स्पीकर है, ये डिस्प्ले है, और ये जो फ़ोन है बहुत ही स्लिम नज़र आ रहा है। और यहाँ पे चार्जिंग का पॉइंट दिया हुआ है, और ये फिंगरप्रिंट सेंसर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और कंपनी बहुत ही अच्छा फीचर्स इसमें दी है। ये आपको पासवर्ड याद रखने के झंझट से दूर हो- कर दिया है, क्योंकि इसमें जो आप अपना फिंगर का सिक्योरिटी लॉक रख सकते हैं, तो आप कभी भी चाहें अपना फिंगर सिर्फ उसमें लगाएं और आपका लॉक खुल जाएगा। तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही अच्छा चीज़ दिया है कंपनी ने। यहाँ पे आप देख सकते हैं बैक कैमरा है और फ्लैश है यहाँ पे, और यहाँ पे मोटो का लोगो है। तो ये पीछे से भी आप देख सकते हैं इस फ़ोन को। तो अगर आप और भी पिक्चर्स देखना चाहते हैं तो चलिए दोस्तों और भी पिक्चर्स मैं आपको दिखा देता हूँ जूम करके। ये देखिए यहाँ पे फ्रंट कैमरा जो मैं आपको बताया वो है, स्पीकर, और ये फ़ोन इस तरीके से दिखता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो ये है, ये फिंगरप्रिंट सेंसर जो इसमें लगा हुआ है होम बटन में, यहाँ पे सिक्योरिटी का काम करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सिक्योरिटी, इसमें कोई पासवर्ड याद रखने का प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए पीछे से इस फ़ोन को देख लेते हैं। जी यहाँ पे आप देख सकते हैं इस फ़ोन को, यहाँ पे सेंसर लगा हुआ है, और यहाँ पे जो माइक है वो है, यहाँ पे कैमरा है, यहाँ पे जो है डुअल फ्लैश दिया गया है, और मोटो का लोगो यहाँ पे दिया गया है। तो बहुत ही अच्छा लुक यहाँ पे कंपनी ने दिया है इस फ़ोन को, आप ये देख सकते हैं। साइड से भी देख लेते हैं इस फ़ोन को, साइड से इस तरीके का दिख रहा है, ये देख सकते हैं आप साइड से। यहाँ पे बटन दिया गया है दो, तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में और भी जानते हैं डिटेल्स में। इसका जो कितने दाम में है ये थर्टीन थाउजेंड में आपको बताया, thirteen thousand four hundred ninety nine rupees में ये मिल रहा है। और अभी जो आपने देखा ये कि अभी तक fourteen thousand nine hundred ninety nine company इसका दाम कर चुकी है, तो ये अभी इतने दाम में मिल रहा है। तो आगे इसके बारे में स्पेसिफिकेशन में जानते हैं। कंपनी जब लॉन्च की है तो इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में जानते हैं, क्या अच्छा चीज़ इसमें है, क्या कंपनी ने दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, 16 मेगापिक्सल का कैमरा विथ लेज़र फोकस। इसमें 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया हुआ है दोस्तों, जिसमें आप लेज़र फोकस भी डुअल जो फ्लैश है वो दिया गया है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है। और ये है turbo power charging. Turbo power charging में क्या होगा, इसमें सिक्स आवर्स में सिक्स आवर्स का जो बैटरी बैकअप होता है वो आपको 15 मिनट में चार्ज हो जाएगा। सिर्फ आपको 15 मिनट का चार्ज देना है फ़ोन को, जो कि आपको सिक्स आवर्स का बैकअप देगा। तो इस फ़ोन में सबसे बेस्ट चीज़ जो फीचर्स दिया है कंपनी ने ये है टर्बो पावर चार्जिंग। और दूसरा चीज़ जो ये है fingerprint reader for fast unlocking, तुरंत अनलॉक करने का फ़ोन का ये जो फीचर्स है फिंगरप्रिंट सेंसर का बहुत ही अच्छा है, कोई पासवर्ड याद रखने का प्रॉब्लम नहीं। और यहाँ पे आप देख सकते थे स्पीड एंड परफॉर्मेंस, इसका जो स्पीड है ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है इस फ़ोन में। तो ये सबसे आप तो जानते ही होंगे, ऑक्टा कोर प्रोसेसर अगर हो तो फ़ोन का जो स्पीड अप है, स्पीड अप पावर जो है वो बहुत ही अच्छा होता है। परफॉर्मेंस जो गेमिंग का होता है और मल्टीटास्किंग जो हम लोग करते हैं, म्यूज़िक सुनते हैं, प्लस नेट चलाते हैं, प्लस गेम भी खेलते हैं, तो ये सब मल्टीटास्किंग जो हम लोग फ़ोन का यूज़ करते हैं तो उसमें बहुत ही अच्छा प्रोसेसर का बहुत बड़ा काम होता है। तो यहाँ पे प्रोसेसर बहुत ही अच्छा दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, इसके ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में जानते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे six point zero point one Marshmallow जो अभी अपग्रेडेबल है अभी इस टाइम में, वो दिया गया है। और यहाँ पे 5.5 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले है, 1080 पिक्सल का। और यहाँ पे जो display Corning glass Gorilla glass जो है थ्री वो दिया गया है। सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट मतलब कि प्रोसेसर जो मैंने आपको बताया, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है यहाँ पे, Qualcomm Snapdragon 617 with octa core CPU दिया गया है। और इसका जो ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट है वो 550 मेगाहर्ट्ज का एड्रीनो का है, 405 तो ये दिया गया है। ये जो फ़ोन है वो ब्लैक एंड वाइट कलर में आ रहा है।
मेमोरी जो है वो दो जी बी से तीन जी बी तक आपको आएगा। और ये जो मैंने आपको बताया फास्ट टर्बो चार्जर, वो यहाँ पे थ्री थाउजेंड एम एच का आपको बैटरी मिल रहा है, जो कि पंद्रह मिनट में छः घंटे का बैकअप देगा चार्जिंग अगर कर देंगे तो। और यहाँ पे जो इंटरनल मेमोरी है वो सिक्सटीन जी बी से लेकर थर्टी टू जी बी तक आ रहा है। और इसमें जो एक्सपेंड कर सकते हैं आप वन ट्वेंटी एट जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं माइक्रो एच डी कार्ड के साथ। और कार्ड स्लॉट भी दिया गया है इसमें। इसमें जो जी एस एम और W C D M A, four G L T A, इसमें मतलब ये फोर जी फ़ोन है। सीधी बात यह है कि ये फोर जी फ़ोन है और थ्री जी और टू जी सब इसमें आपको मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें वाईफाई भी है। वाईफाई का जो eight zero two point one one A B G E N ये सब चीज़ें हैं। और ब्लूटूथ जानते हैं, ब्लूटूथ का कौन सा वर्जन है, फोर पॉइंट ज़ीरो का वर्जन है ब्लूटूथ का, जो कि बहुत अच्छा है। वेट, वेट बहुत ही कम है, वन फिफ्टी फाइव ग्राम्स का है। डायमेंशन, डायमेंशन जान लेते हैं। विथ इसका है सेवेंटी सिक्स पॉइंट सिक्स एम एम का, हाइट इसका है वन फिफ्टी थ्री एम एम का, डेप्थ इसका है सेवन पॉइंट नाइन से seven nine point eight M M का है। कैमरा सोलह मेगापिक्सल जो आपको मैंने बताया पहले ही, with laser auto focus, flash जो है डुअल फ्लैश वो दिया गया है, लेज़र फ्लैश दिया गया है। फोर एक्स डिजिटल जूम इसमें हो सकता है। Front camera five megapixel, wide angle lens with display, flash ये सब दिया गया है। डिस्प्ले से आप फ्लैश इसमें लगा सकते हैं। तो यही सब जो फीचर्स है कंपनी ने दिया है। तो दोस्तों ये जो फ़ोन है लॉन्च हुआ है अभी अभी, इसका लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया जाएगा। अगर आपको ये फ़ोन अच्छा लगा इस प्राइस में तो आप ख़रीद सकते हैं, बिल्कुल इसे ले सकते हैं। हमारी तरफ से भी यही रिकमेंड किया जा रहा है कि ये आप ले सकते हैं, क्योंकि इस प्राइस रेंज में बहुत अच्छा फीचर्स कंपनी दे रही है। तो आगे भी जानते हैं इस यहाँ पे जो वेबसाइट में दिया हुआ है इस फ़ोन के बारे में और भी चीज़ें जो है वो भी जान लेते हैं। वन ईयर का मैन्युफैक्चरर वारंटी दे रही है डिवाइस का कंपनी, और सिक्स मंथ का जो manufacturer warranty in box accessories है उसके बारे में दे रही है। और मैंने जो बताया ये वेट के बारे में, ब्लूटूथ के बारे में, ये सब मैंने आपको बता चुका हूँ। और इसमें जो सेंसर लगा हुआ है वो मैं बता देता हूँ आपको। प्रॉक्सिमिटी सेंसर लगा हुआ है, एक्सेलेरोमीटर, ये सब सेंसर जो है लगा हुआ है। आप यहाँ देख सकते हैं फिंगरप्रिंट सेंसर, वो तो मैंने आपको बताया, जो कि कंपनी बहुत अच्छा दे रही है फीचर्स। आपको इनबॉक्स में क्या-क्या मिलेगा, हैंडसेट मिलेगा, headset, wall charger and user guides.
जो होता है वो रहेगा। और दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है, ये फ़ोन तो कंपनी निकाल चुकी है, तो इसका रिव्यू जो है कस्टमर रिव्यू वो अभी मैं नहीं दे पाऊँगा, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं आप कोई भी रेटिंग अभी नहीं दिया गया है, ना कोई रिव्यू आया है। तो जब रिव्यू आएगा तो ज़रूर मैं रिव्यू दूंगा इस फ़ोन के बारे में कि ये फ़ोन कम, जो कस्टमर्स हैं उनको कैसा लग रहा है। तो दोस्तों यहीं तक मैं अभी तक आपको बता पाया। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें एंड अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसे इंफॉर्मेशन, अपडेटेड इंफॉर्मेशन आपके लिए मैं डेली यहाँ पे लाता रहूँगा। थैंक यू दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए।